Hello everyone, welcome to ias point. आज हम लोग यहाँ पे, जैसा कि आपको स्लाइड में दिख रहा होगा कि आज पढ़ने वाले हैं जो हमारे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उन पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्योंकि article से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, चाहे वो UPSC हो, चाहे स्टेट पीसीएस हो, चाहे रेलवे बैंकिंग, आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं, यानी कि polity का कोई भी, आप यदि ऐसा सोचे कि हम इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ के ख़त्म करते हैं, polity के हर एक चैप्टर हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब ऐसा होता है ना, मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि देखिए चाहे स्टेट का लेवल का आपका एग्जाम होता है, जैसे कि बिहार पीसीएस का हो गया, यूपी पीसीएस का हो गया, एमपी पीसीएस का हो गया, यानी जितने भी पीसीएस लेवल के एग्जाम होते हैं, या आपका UPSC लेवल का होता है, या आपके एसएससी के अभी नोटिफिकेशन आ गया है, उसका भी एग्जाम होने वाला है, ठीक है, फॉर्म अप्लाई किए जा रहे हैं। उसके बाद रेलवे बैंकिंग, यानी कि जितने भी सेक्टर हों, एनडीए, सीडीएस, जो भी एग्जाम होते हैं, वहाँ पे होता क्या ना कि polity में जो भी चैप्टर दिए गए, चाहे प्रेसिडेंट का चैप्टर हो, चाहे आपके संसद का हो, चाहे आपके पास, यानी कि हम बात करें मूल कर्तव्य, मूल जो हमारी अधिकार होते हैं, कोई भी ऐसा चैप्टर है नहीं कि जहाँ से छोड़े गए हों। इसलिए हम ये सोच के ना पढ़ें polity कि यहाँ से हमें मतलब कुछ ही टॉपिक पढ़ना है, इसलिए सारी चीज़ें हमें पढ़नी, सारी चीज़ें हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और इनसे क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जाते हैं। मतलब इनका जो वेटेज होता है ना काफ़ी ज़्यादा होता है। मतलब जहाँ बात करें कि हंड्रेड में से कम से कम नहीं तो ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जैसे कि आपका polity हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, तो इनसे क्वेश्चन आने ही आने हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। बाकी अदर का ले लीजिए, इसलिए आपको इन्हें अच्छे तरीके से कंप्लीट करना है। हालांकि तीन सौ पैंसठ जो तीन सौ पंचानवे या चार सौ सत्तर article है उन सबको नहीं पढ़ेंगे, कुछ important article हैं जो कि हमारे लिए मतलब हर जगह पूछे ही जाते हैं, रिपीटेड होते हैं, उन्हीं को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। और तीन सौ पंचानवे आप पढ़ने बैठेंगे जो मूल संविधान पे पे थे, अभी वर्तमान में चार सौ सत्तर हो गए, वो हम पढ़ भी नहीं पाएंगे। तो इतना बड़ा हमें मतलब पढ़ना भी नहीं है कि सारे के सारे रट्टा मारते बैठे रहे, जो इम्पोर्टेंट है बस उतना ही देखेंगे। और तो आपको क्या करना है कि साथ साथ मेरे नोट्स बनाते जाना, मैंने जितने भी एक दो पार्ट में मैं इसको ख़त्म कर दूंगी, बस आपको अच्छे तरीके से इसे समझ के और लिखना है, ठीक है। जो बोलती जाऊँ लिखते जाना है। यहाँ पे इंग्लिश स्लाइड है तो इससे बिल्कुल परेशान नहीं होना है आपको, मैं हिंदी में लिखवाऊंगी और हिंदी में ही बोलूँगी और हिंदी में ही बताऊँगी आपको, ठीक है। तो इसलिए आप थोड़ा सा मतलब इतना रिक्वेस्ट है कि नोट्स बनाते जाइएगा। देखिए आज हम बात करेंगे, आपको पता है, एक बार मैं फिर रिकॉल कर देती हूँ कि हमारे मूल संविधान में कितने थे। यदि जब हमारा संविधान बन के लागू हुआ था उस टाइम की हम बात करें तो हमारे मूल संविधान में आपकी आती हैं आठ अनुसूचियाँ थी, ठीक है। ये अनुसूचियाँ हम कवर कर चुके हैं। उसके बाद आता है जो अभी वर्तमान में बारह हो चुकी हैं, तो मूल संविधान में आठ थी, वर्तमान में बारह अनुसूचियाँ। उसके बाद मूल संविधान में हमारे भाग जो थे वो कितने थे, बाईस थे। वर्तमान में भाग कितने हो चुके हैं, तो वर्तमान में या प्रेजेंट टाइम में आपके भाग हो चुके हैं पच्चीस। और इन भाग के अंतर्गत आर्टिकल्स को रखा गया है जो कि आपके जो मूल संविधान था उस टाइम पे आपके article कितने थे, तो आपके article थे 395, लेकिन प्रेजेंट टाइम में वर्तमान में आपके article कितने हो गए हैं, 470 प्लस article हो चुके हैं। सिक्स एडिशन की बुक में आपको यही मिलेगा 470, ठीक है। तो इतने article वर्तमान समय में हो चुके हैं। हालांकि इनमें ऐसा नंबरिंग जो ये 470 बताया जा रहा है, अभी भी तीन सौ पंचानवे ही है, लेकिन वो होता है ना कि पहले का ए बी सी और जैसे कि आपका पंचायती राज में देखोगे तो वहाँ पे दो सौ तिरालीस है पंचायती राज के लिए, ठीक है, लेकिन अब उसमें से ए बी सी डी ऐसे ही दो सौ तिरालीस का ए, दो सौ तिरालीस का बी, दो सौ तिरालीस का सी, दो सौ तिरालीस का जेड, तो इस तरीके के बना बना के ये मतलब इनके सब article बढ़े हैं, ठीक है। तो टोटल ओवरऑल मिलाया जाए तो चार सौ सत्तर हो चुके हैं। नंबरिंग अभी यही है, लेकिन ये मैं सब article सब कुछ मिला के बात की जाए तो 470 ये संशोधन वगैरह के बाद जो भी जोड़े गए तो तब बात की जा रही कि हो गए, ठीक है। तो अब हमें ये सारे आर्टिकल्स पढ़ने हैं, बट वही जो इम्पोर्टेंट है, सो दैट आप बात करोगे भाग पहला। जैसे होता है ना कि इकाई एक हो गई, इकाई एक के अंतर्गत इतने चैप्टर आ रहे हैं, इकाई दो के अंतर्गत इतने चैप्टर आ रहे हैं, उसी तरीके से हमारा संविधान भी लिखा गया है। उसमें 25 भाग, 25 भागों में से आ, कि मतलब कि एक भाग में कितने article रखे जाएंगे, दूसरे भाग में कितने article रखे जाएंगे, तीसरे में कितने चैप्टर रखे जाने हैं, इसी तरीके से इसमें बात की गई है। आपको क्या लिखना है, भाग एक या पार्ट फर्स्ट, ठीक है। इसमें क्या बात की गई है, भाग एक आपका बात करता है article एक से चार तक भाग एक में है। क्या है जो मैं लिखवाती जा रही हूँ आपको ऐसे ही लिखते जाना कि भाग एक और भाग एक में कितने से कितने article तक की बात की गई है, तो आपका एक से चार तक की बात की गई है। और एक से चार तक में अब आपको जो लिखना है कि पहले article में क्या बात की गई है, एक से चार तक तो article हो गए, लेकिन अब भाग एक तो वैसे भी कहता है कि भारत राज्यों का संघ, जो भाग एक कहता है यानी कि संघ और राज्य क्षेत्र, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया गया आपका, संघ और राज्य क्षेत्र, ये बात करता है कौन, भाग एक आपका करता है, ठीक है। कभी क्वेश्चन बने बनते ही हैं, कभी क्या बनेगा कि भाग एक में क्या दिया गया, तो ऑप्शन आपको दिए होंगे तीन चार, जिनमें से आपको टिक करना होगा। संघ एवं राज्य क्षेत्र की बात भाग एक करता, भाग एक में बोल रही हूँ, article नहीं, ठीक है। अब article एक, भाग एक के अंतर्गत एक से चार तक article पढ़ा, और यहाँ पे भाग जो article नंबर हमारा फर्स्ट आएगा, और इसमें हमें क्या बात करना है, article नंबर एक कहता है कि भारत राज्यों का संघ होगा, ठीक है। भारत क्या होगा, राज्यों का संघ होगा। यहाँ पे जो बताया गया है कि भारत हमारा क्या होगा, राज्यों का संघ होगा, इसको आपको यहाँ पे लिख लेना है। और भाग एक में ही भारत के दो नामों को वर्णित किया गया है। ये आ, कभी मतलब कि आपको ज़्यादा कहीं पढ़ने को नहीं मिलेगा, लेकिन होता क्या है ना कि फिर हम यहीं पे थोड़ी छोटी-छोटी गलती कर जाते हैं और वहीं पे मात खा जाते हैं, इसलिए आप इसे नोट कर लीजिए।
कि भाग एक, भाग में article एक में तो राज्यों का संघ की बात की गई है कि भारत राज्यों का संघ है, लेकिन यहीं पे एक बात और कही गई है कि भारत के जो दो नाम हैं उनको भी इसमें वर्णित किया गया है भाग एक के अंतर्गत ही। तो हमारे संविधान में भारत के कौन-कौन से नाम हैं, तो एक है आपका, अ, जो हमारा इंडिया है और दूसरा हमारा आता है क्या, भारत। तो भारत और इंडिया, ठीक है। हालांकि भारत के कई सारे नाम हैं, कौन कौन से, जैसे आप देखो कि आर्यावर्त हो गया, हिंदुस्तान हो गया, तो इंडिया हो गया, उसके बाद भारत हो गया। अब आप ऐसा कहो कि इंडिया इंग्लिश में है, भारत हिंदी में है, ऐसा नहीं है, संविधान में ये दो नाम वर्णित ही हैं, ठीक है। तो इसका हिंदी इंग्लिश वर्जन मत बनाइए आप लोग, यहाँ पे ये दो अलग-अलग नाम है। वो इनका भी मतलब कि इंडिया किसने दिया, तो यूनानियों ने दिया था, क्योंकि जब वो आते हैं तो इंडस रिवर थी, उसे क्या कहते हैं, मतलब कह तो पा नहीं रहे थे कि ये सिंधु रिवर है, तो उसको हिं-, इंडस कहते थे, इंडस। और यहाँ के जो इसके आर पार के, मतलब इस पार थे तो उनको वो इंडिया कहा गया, ठीक है। सिंधु रिवर के जो इस साइड थे जहाँ हम लोग हैं, तो बोले कि जो उस साइड जगह है या जो देश है वो इंडिया है, वो सिंधु रिवर के ही अकॉर्डिंग बनाया गया था हिंदुस्तान। तो जो वहाँ पे ईरानी आते हैं, अब ईरानी उसे मतलब कि यहाँ पे हम लोग हिंदू रह रहे थे, तो वो ये कह नहीं पा रहे थे कि ये हिंदू राज्य है, तो वो अ, मतलब कि उनका ये था कि हिंदू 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 करते करते वो हिंदुस्तानी बता दिए कि वहाँ के लोग हिंदुस्तानी हैं, ठीक है। उसके बाद आर्यावर्त आपका हमारे जो भी महापुराणों वगैरह में मिलता है, भारत का नाम आर्यावर्त था, कहीं कहीं जम्बूद्वीप भी, ठीक है, आपको मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, कई सारे भारत के नाम होते हैं, लेकिन संविधान में दो ही नाम वर्णित है, वो भी article हमारे फर्स्ट में, भारत और इंडिया। आई होप कि आज आपका डाउट ये क्लियर हो गया होगा कि इंडिया और भारत ये दो अलग-अलग नाम है, हमारे ही देश के नाम है। तो अब इसका इंडिया का हिंदी ऐसे मत समझिएगा कि इंडिया मीन्स भारत, ये नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये याद रखना है, भारत के लिए संविधान में ये दोनों ही नाम वर्णित हैं। अब देखिए आगे आते हैं article दूसरा। article सेकंड में आपका क्या बात करता है, नए राज्यों के प्रवेश की स्थापना, यानी कि जो नए राज्य बनेंगे उनके प्रवेश की स्थापना कहाँ पे की गई है, जो article नंबर आपका सेकंड है यहाँ पे की गई है, ठीक है। तो ये, ये क्या बात की गई है, इस्टेब्लिशमेंट की बात की गई है कि जो हमारे स्टेट हैं। तो article दो और तीन थोड़ा कंफ्यूजिंग वाले हैं, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। तो इसमें article दो में नए राज्यों के प्रवेश की स्थापना, जैसे कि सिक्किम राज्य का गठन, ठीक है, ये आ, आपका article टू ए अमेंडमेंट के तहत ही हुआ। तो यहाँ पे क्या बताया गया है, जो सिक्किम है, सिक्किम राज्य का जो गठन होता है इसी के तहत होता है। देखो सिक्किम राज्य, नए राज्यों का गठन का मतलब आप स्पेक्ट्रम की बुक पढ़ेंगे ना आपको समझ में आएगा। ये जो सिक्किम था ना, पहले अपने आप में एक देश था छोटू सा। ये यहाँ से हम जाते हैं, यहाँ से ये इंडिया, ये नेपाल वाला एरिया हो गया आपका, ये आपका सिक्किम है, ठीक है, हमारा सिक्किम, और यहाँ पे ये भूटान है। तो ये जो सिक्किम था ना, ये हमारे भारत का हिस्सा नहीं था, एक छोटू सा वहाँ पे राजशाही व्यवस्था चलती थी, लेकिन अब दिक्कत ये आ चुकी थी कि भैया चाइना मतलब कि अब वो तो ताक में बैठा ही रहता कि कहीं भी घर बसा देता है। तो इनसे क्या हुआ कि इन्होंने कहा था कि आप क्या करो, हमें प्रोटेक्ट करो, हम देखेंगे कि जब भारत वालों ने कहा कि भैया आप भी यहीं पे मिल जाओ, इन्होंने कहा कि आप हमें प्रोटेक्ट करो, क्योंकि ये भारत की नहीं थी, भारत इसमें अपना अधिकार नहीं जमा सकते थे, वो उनका अलग मैटर था, ठीक है। तो फिर एक दो साल तक ये भारत वाले उनका सारा मतलब सब कुछ संरक्षण वगैरह देखते हैं और वहाँ की जन मतलब सरकार बोली थी कि यदि हमें यकीन होगा कि आप हमारा देख रेख हमारे पब्लिक का कर सकते हो तभी हम शामिल होंगे। तो फाइनली क्या होता है कि एक दो साल का वहाँ पे भारत अपने अंडर में लेता है, उसके बाद से भारत मतलब कि सिक्किम जो है वो भारत में ऑटोमेटिक अपने आप शामिल हो जाता है। तो देखो भारत सिक्किम क्या था, एक अलग अपना राज्य ही था, ठीक है। वहाँ पे किसी का यानी कि भारत कहे कि दावा करे कि सिक्किम, अब तो दावा करेगा ही, पहले दावा करता कि नहीं जैसे राज्यों का पुनर्गठन हो रहा है तो हम सिक्किम को भी मिला लें, तो ऐसा नहीं था। अब हम कहें नेपाल को भी हम इंडिया में मिला लें तो ऐसा नहीं हो सकता। नेपाल की पब्लिक शामिल हो जाए कि हाँ चलो ठीक है हम इंडिया में रहना तो ऑब्वियसली कि मिला लेंगे। लेकिन जो सिक्किम था अब बेचारे के मतलब देखो तीन तरीके तीन ज, हाँ वो मतलब तीनों ओर से ये घिरा हुआ था। कैसे? यहाँ से भूटान से घिरा हुआ था, यहाँ से नेपाल से, यहाँ से किससे घिरा हुआ था, चाइना से, अब यहाँ से भारत से घिरा हुआ था। बेचारे के पास मजबूरी थी, करता तो करता क्या, क्योंकि कोई भी इतना वो होता है ना कि जो भी छोटा होता दबाते हैं उसे, हर एक इंसान दबाता है। और सिक्किम भी यही सोच रहा था कि यहाँ से ये दो तो कहीं जीने भी देंगे, पर ये ना जीने दे, वो जीने ही नहीं दे रहा था। सच्चाई तो ये है कि मतलब दो चार बार हमला हमला कर चुका था, तभी फिर उसने डिसाइड किया कि अब हमारा ठिकाना है नहीं, चुपचाप भारत में मिल जाते वही हमारे लिए अच्छा होगा। तो यानी कि दूसरा वाला एरिया हम अपने पे मिला रहे हैं। मान लो कि नेपाल का कोई एरिया हम अपने में मिला रहे हैं, वो article दो में बात करता है, जो नए राज्यों के गठन की बात की जा रही है ना, वो article दो में बात करेगा, ठीक है। अब एक आता है article तीन। article तीन आपका आता है और इसमें क्या बताया गया है कि राज्यों के क्षेत्र सीमा में परिवर्तन और नाम में परिवर्तन। दोनों article ध्यान से समझिएगा। मैं यहाँ पे article आपको इसलिए समझा रही हूँ, थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि जो समझ मतलब एक बार आप समझ लेंगे ना ये सारे article हमारे आने वाले चैप्टर में, तो आपको पूरा डिटेल समझ में आ जाए, ठीक है। अब देखो क्या बात की गई कि सिक्किम का मैंने क्या बताया, जो article दो कहता आपका कि जैसे नेपाल का, भूटान का, पाकिस्तान का, किसी का भी एरिया हम अपने में मिला लें। सीधा सा फंडा है कि अपने राज्य के या अपने देश के बाहर के एरिया को हम अपने राज्य में शामिल कर लें तो वो हमारा article टू बात करता है। लेकिन article थ्री आपका क्या बात करेगा कि राज्यों के क्षेत्र सीमा में परिवर्तन, उनके नाम में परिवर्तन। एग्जाम्पल के लिए दो जून 2014 को आपका जो यहाँ पे कर आ, हाँ तेलंगाना था, ठीक है, आंध्र आंध्रा से तेलंगाना हुआ, अलग हुआ, तो ये इंडिया के अंदर ही है, ठीक है। तेलंगाना हमारा कहाँ, इंडिया के अंदर है, आंध्र प्रदेश हमारा इंडिया के अंदर था, ठीक है। और इसमें जब तेलंगाना को अलग किया गया तो यहीं से, अब ऐसा तो था नहीं कि हम कहीं से श्रीलंका से उठा के लाएँ या नेपाल से उठा के लाएँ या भूटान से उठा के लाएँ, देखो यूएसए से तो उठा नहीं सकते हैं, पड़ोसी देश से उठाएंगे, तो यहाँ से तो हम लाए नहीं। तेलंगाना था, आंध्रा का पूरा एरिया था, उसका आधा डिवाइड कर दिया गया कि भैया अब ये नया सीमा क्षेत्र यहाँ से यहाँ तक का तेलंगाना वाला आएगा, अभी अलग राज्य बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि अपने ही देश के अंदर किसी भी राज्य में, जैसे एमपी से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, बिहार से झारखंड अलग हुआ, उत्तराखंड जो यूपी से अलग हुआ, तो इनमें मतलब क्या है कि अपने ही देश के अंदर उनके क्षेत्र में परिवर्तन, उनकी सीमा में परिवर्तन, उनके नाम में परिवर्तन, तो ये सारी चीज़ें article तीन कहता। आई होप कि article टू और थ्री दोनों आपको समझ में आ चुके होंगे। अब आता है article फोर। article फोर की आप बात करोगे तो इसमें क्या बात की गई है, हमारा जो article फोर आता है इसमें बात की गई है कि संसद की शक्ति के प्रावधान अनुसूची एक और दो में परिवर्तन होने पर संविधान संशोधन नंबर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या बताया गया है, सो, यहाँ पे एक मिनट मैं इसको थोड़ा क्लियर कर, देखो इसमें जो बात कर रहा जो मैंने बताया वही है, लेकिन इसमें जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें ये लिखा हुआ है कि आपका जो पहली और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा यहाँ पे अनुपूरक, अनुषांगिक और पा-, अ, मतलब कि परिमाणिक विषयों का उपबंध करने के लिए article टू और article थ्री के अंतर्गत बनाई गई विधियां इसमें बात की गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो अभी बताया गया ना, मैंने बताया कि संशोधन नंबर नहीं दिया जाएगा, तो अब देखो किसी भी राज्य में परिवर्तन किया जा रहा है, कुछ भी किया जा रहा है, तो इनका article मतलब अमेंडमेंट नंबर ऐसे करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो article टू और थ्री, सॉरी यहाँ पे अनुसूची एक और चार, ये अनुसूची मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो अनुसूची एक और चार की बात की जा रही है, तो अनुसूची जो एक और चार है आपकी, याद करिए अनुसूची एक और चार में क्या था, मैंने इसीलिए बोला था कि आप लिख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जब हम वीडियो सुनते हैं तो मतलब ऐसा लगता है कि यार सब कुछ बनता है, लिखना क्या है, लेकिन हमें उस टाइम तक याद रखना है जब तक हमारा एग्जाम ना हो जाए, एग्जाम सेंटर या पेपर फिल करने तक हमें पता होनी चाहिए चीज़ें, ठीक है। तो कम से कम वीडियो सुनने के बाद तो ऑब्वियस है कि इतना गारंटी ले सकते हैं कि उस टाइम तक नहीं याद रहेगा, उस टाइम तक वही काम आएगा जो आप लिखे होंगे नोट्स में। तो अनुसूची एक और चार वहाँ पे आप देखेंगे तो जो भी बातें की गई हैं, ठीक है, तो उनमें से ये बताया गया है कि यहाँ पे उसमें कुछ भी परिवर्तन होता है, कुछ भी उनमें इधर-उधर किया जाता है, तो इनको अमेंडमेंट नंबर ना दिया जाएगा। थोड़ा इसको याद रखना है आपको। अब आता है आपका भाग दो, ये तो हमने बात की भाग एक की, अब आता है भाग दो, ठीक है। भाग एक में क्या था आपका, भारत यानी कि संघ और राज्य क्षेत्र, भाग एक article एक से चार तक भारत। अब आएगा भाग दो। भाग दो में आपको क्या बात करना है, मतलब कितने से कितने तक article हैं आपके, तो भाग दो में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि सिटीजनशिप या नागरिकता है, तो इसको भी आपको नोट करना है। उसके बाद यहाँ पे कितने से लेके कितने तक article थे, एक से चार तक तो हो गया। अब आते हैं पाँच से ग्यारह।
पाँच से ग्यारह article कहाँ पे हैं आपके? भाग दो में, ठीक है। तो भाग दो में क्या है? नागरिकता। भाग दो में मैं फिर बोल रही हूँ क्या है? नागरिकता है या सिटीजनशिप है। इसके अंतर्गत कितने article आ रहे हैं? पाँच से ग्यारह तक आ रहे हैं। अब देखिए हम इन आर्टिकल्स को डिवाइड करते हैं, देखते हैं कि अब इन आर्टिकल्स में क्या-क्या बातें हैं। तो देखो भाग पाँच यानी कि जो article पाँच है हमारा वो क्या कहता है। अब जब सिटीजनशिप की बात आई है, देखो चैप्टर है, पूरा चैप्टर पढ़ेंगे, वहाँ पे और डिटेल से समझेंगे। बस यहाँ पे article में क्या कहा गया है ये समझना है। तो जो भाग पाँच है हमारा, सॉरी article पाँच है, ये हमें क्या बताता है कि इसमें जो हमारी है यानी कि संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, ठीक है, कि जैसे बात की गई थी, यदि आप देखो कि जो नागरिकता की बात है यानी कि इसमें परिभाषा है और जन्म से देखो इसमें कुछ क्राइटेरिया रखा गया था कि किस तरीके से ये सिटीजनशिप एट द ये हमारा जो बात करता है ना कि देखो कैसे किस तरीके से हमें नागरिकता मिलेगी। मान लीजिए कि हम इंडिया के हैं, ठीक है, हमें विदेशों की नागरिकता लेना, हमने आपको पहले ही बताया था कि हमारे पास एकल नागरिकता है। अब एकल नागरिकता है तो हम यूपी एमपी के नागरिक नहीं, हम सीधे इंडिया के नागरिक हैं। वो किस तरीके से मिलती है? और अभी जो आया आपका सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 का जो पारित किया गया, उसमें भी भारत, पाकिस्तान और सॉरी जो आपका है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तो इनमें क्या बताया गया था कि इनके जो मतलब आने वाले लोग हैं, कहाँ से, यहाँ से जो आने वाले लोग हैं, तो वो क्या करेंगे, जो जो इंडिया में आते हैं और इंडिया में जब आते हैं उनको नागरिकता देने की बात की गई थी। अब जब नागरिकता देने की बात की गई थी यानी कि विदेशियों को, तो इस तरीके से यहाँ पे ये बताया गया कि भैया इनको तो हमने बात कर दी कि आते हैं, कोई पाकिस्तान से आ रहा, कोई अफगानिस्तान से आ रहा, उनको हम नागरिकता देंगे, ये मुस्लिम कंट्री है, ठीक है। तो इसमें हालांकि मुस्लिम को नहीं शामिल किया गया था, उसका भी रीजन था, लेकिन वहाँ पे हमें नहीं जाना अभी, जब नागरिकता पढ़ेंगे तब देखेंगे। बस इसमें इतना याद रखिए कि article फाइव क्या बात करता है, नागरिकता की परिभाषा की बात करता है और कितने आधार पे हमें नागरिकता दी जाती है, पांच आधार पे दी जाती है। पहला क्या है, जन्म से, यानी कि हम मान लो भारत के ही हैं, मम्मी पापा भारत के ही, यहीं पे पैदा हुए, तो हमें और आपको नागरिकता लेने की ज़रूरत नहीं है, हमें कि कोई भी सर्टिफिकेट बनवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहीं पैदा हुए हैं, ठीक है। तो ये जन्म से नागरिकता हो गई। और यदि आपको लगता हो कि बनवाने की तो आप बताइएगा, जो यहीं के हैं, जिनके पेरेंट्स यहीं के हैं, उन्हें कोई सर्टिफिकेट नहीं, फिर भी आप कहोगे कि हम भारत के नागरिक हैं, ठीक है। उसके बाद आता है वंशक्रम से, यानी कि कोई यूएसए में अभी वर्तमान समय में हो सकता है कि रह रहे हो, लेकिन उनके दादी बब्बा कोई भी परदादी जो भी हो, वो कहाँ के हो, इंडिया के हो, तो वहाँ वंश के आधार पे हमें क्या मिल जाएगी, नागरिकता मिल जाएगी। भले ही हम अभी किसी राष्ट्र में, अलग राष्ट्र में रह रहे हैं, लेकिन वंश के आधार पे भी हमें नागरिकता यहाँ पे मिल जाएगी इंडिया में। उसके बाद आता है पंजीकरण, यानी कि आप पंजीकरण कराओ, उसके लिए पाँच वर्ष तक कम से कम, इसी में संशोधन किया गया था कि आपको कितने साल तक यहाँ पे रहना चाहिए, जो पंजीकरण वाला मैटर है, तो ये विदेशियों वाला फिर आ जाता है, ठीक है।
उसके बाद आता है आपका कि जो उद्देशीकरण तथा अर्जित भूभाग के आधार पर भी आपको इसमें क्या बताया गया था कि यहाँ पे नागरिकता के कुछ प्रावधान किए गए थे। ये हालांकि जो मैं अभी बता रही हूँ, हो सकता है कि आपके सिर के ऊपर से जाता हो, बट डोंट वरी, इसका अलग से चैप्टर है पूरा। मैं, अ, ये है कि ये सारे आर्टिकल्स आने वाले, इसलिए मैं इस यहाँ पे कवर करा रही हूँ। पहले article हो जाए तो हमें पढ़ने में आसानी होगी, ठीक है। तो पांच परिभाषा बताता नागरिकता की, कितने, अ, तरीके से नागरिकता दी जाती है मैंने आपको बता दिया। जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, उद्देशीकरण से, इन सब आधार पे हमें क्या दी जाती है, नागरिकता दी जाती है, ठीक है। अब आता है आपका article सिक्स। Article नंबर सिक्स हमारा कहता है कि पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार। पाकिस्तान से भारत, ये छः और सात बड़ा कंफ्यूजन वाला होता है, ठीक है। तो इसमें क्या बताया रहा, पाकिस्तान से, यानी कि पाकिस्तान से क्या करेंगे कि जो भारत आ रहे हैं उनके लिए नागरिकता की बात की जा रही है। और सातवां कहता है कि पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों के, अ, नागरिकता के अधिकार। पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले, पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले का मतलब आप सीधा से समझ रहे हैं, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन है, लेकिन बस एक कंसेप्ट समझिए। जो छः है ना, पहले क्या हुआ, हम मतलब कि इंडिया और पाकिस्तान का डिवाइडेशन होता है, डिवाइडेशन होता है तो 1948 तक, 1947 में ही हो जाता है, 1948 तक जो भी लोग, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, या तो पाकिस्तान में, यानी कि पाकिस्तान के जो लोग थे वो क्या करते, भारत आते। कुछ हिंदू थे, कुछ मुस्लिम भी थे, जिन्हें बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया गया, बहुत मतलब, अ, नरसंहार होना शुरू हो चुका था। तो वहाँ के जो पाकिस्तान में रह रहे थे वो कहाँ आने लगे, भारत आने लगे, ठीक है। उसके बाद article सेवन क्या कहता है कि भारत में भी, अब ये तो था ही कि भैया उधर के खूनखार लोग थे, इधर के भी थे, तो भारत वाले भी उनको जीने नहीं दे रहे थे ढंग का, यानी कि हिंदू मुस्लिम में सब में लड़ाइयाँ शुरू हो गई थी। तो कुछ भारत से भी तंग होके कहाँ जाने लगे थे, पाकिस्तान जाने लगे थे। तो ये दोनों ही बात की गई कि पाकिस्तान से जो भारत आ रहे थे article छः, पा-, भारत से जो पाकिस्तान जा रहे थे article सात। में भी आपको समझ में आया होगा कि इसमें क्या बात की जा रही है, भारत से, यानी कि जो ये पाकिस्तान है ना, यहाँ से क्या कर रहे हैं, भारत आ रहे हैं, article सात, पाकिस्तान से भारत आ रहे हैं। और article छः क्या कहता है कि भारत के लोग जो हैं, तो सॉरी सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया फिर से, मुझे तो ये बहुत भूलता है। देखो यहाँ पे क्या बताया गया कि छः जो है पाकिस्तान से भारत आने वालों को है और सात जो है भारत से पाकिस्तान जाने वालों को। पहले पाकिस्तान वाला देखिएगा कि पाकिस्तान से भारत आ रहे हैं और भारत से पाकिस्तान जा रहे हैं, छः सात में यही बताया गया है। आठवां जो आपका आता है, आठवें बताया कि भारत से बाहर रहने वाले भारतीय मूल के व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार, भारत से बाहर जो रह रहे हैं तो उनके यानी कि भारतीय मूल के कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार, जो अभी हमने वंश वगैरह की बात की कि वंश के आधार पर दिया जाएगा, तो यही बताया गया कि भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के कुछ व्यक्ति हैं जिनके नागरिक अधिकार यहाँ पे दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद article 9 कहता है कि विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता ना होना। 9 कहता है कि आपकी article समाप्त, वो जो यहाँ की नागरिकता वो समाप्त कर दी जाएगी। सीधा सा मतलब ये है कि article 9 कहता है आपकी नागरिकता की समाप्ति कब, इसके लिए ऐसे ही नहीं कि हमने कह दिया समाप्त हो गया। यदि आप किसी राष्ट्र की नागरिकता एक्सेप्ट कर लेते हो तो ऑटोमेटिक आपके इंडिया की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। यानी कि कोई बंदा जाता है या आप जाते हो, हम जाते हैं और कहीं अलग कंट्री में, ब्रिटेन में और या अफ्रीका की कोई कंट्री में या हम अपने पड़ोसी देश में ही चले जाते हैं कि बड़ा अच्छा नेपाल लग रहा, वहीं चले जाते हैं, वहीं रहेंगे। तो हम क्या करें कि या वहाँ जाते हैं, कुछ टाइम तक रहते हैं, जॉब वॉब करते हैं, घर बसा लेते हैं और फिर कहते हैं चलो यार मतलब इंडिया क्या जाना, आप यहाँ पे ही रस बस गए हैं, अब हम यहीं की नागरिकता ले लेते हैं, ठीक है। बहुत सी चीज़ों में हमें परेशानी होती है कि हम यहाँ के नागरिक नहीं हैं तो बहुत सी चीज़ें हमें नहीं मिल पाती, तो हम क्या करें वहीं की नागरिक ले लेंगे, नेपाल की ही। तो जब वहाँ की नागरिक हम बन जाएंगे तो ऑटोमेटिक क्या होगा, इंडिया से हमारी नागरिकता ख़त्म हो जाएगी। फिर हम ये दावा करने के काबिल नहीं रह जाएंगे कि हम क्या हैं, हम इंडिया के नागरिक हैं या अब हम इंडिया की नागरिकता ले सकते हैं। ये article 9 बात करता है कि आपके अधिकार खत्म कर दिए जाएंगे यदि आप किसी राष्ट्र की नागरिकता स्वीकार कर लेते हैं तो, ठीक है। अब आता है हमारा 10। 10 में क्या बात की गई है आपका कि नागरिकता के अधिकारों का बना रहना, यानी कि 9 कहता खत्म हो जाना, 10 कहता है कि नागरिकता के अधिकारों का बना रहना, और 11 कहता है कि संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनिमय किया जाना। 11 क्या कहता है कि जो हमारी पार्लियामेंट है इसके द्वारा हमारा जो कानून वगैरह बनाया जाता है, ला जो बनाया जाता है, तो इसीलिए इसमें बताया गया है कि हमारा जो संसद द्वारा क्या किया जाता है कि नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियमन किया जाना, ये भी हमारा भाग 5 में ही आता है। तो भाग 5 में ये 5 से 11 तक article है और इन सब में बात कर ली। ये जो कन्फ्यूजन वाला थोड़ा सा याद रखिएगा और एक ट्रिक से आप याद रख सकते हैं। देखो मतलब पाकिस्तान आपको पता है ना कि वो शांति से बैठता नहीं है, खूंखार है, ठीक है। अब वहाँ पे जब वो खूंखार है तो ऑब्वियस है कि मतलब वो कुछ उछल कूद करेगा ही। तो पहले हमारा है ना कि हम पहले वार नहीं करेंगे, लेकिन आप करोगे तो हम पीछे छोड़ेंगे नहीं, आप एक मारते हो तो फिर हम 10 मारेंगे ही, लेकिन हम पहले से नहीं करेंगे, ठीक है। तो वही वाला हुआ कि हम पहले से नहीं करेंगे, यानी कि इंडिया में जो 7 है वो बाद में आ रहा है ना, पहले 6 आ रहा। तो जब article जब 6 आएगा ना तो आपको याद रखना कि पाकिस्तान से भारत आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने ही पहले शुरू कर दिया भैया मारना कूटना। तो इंडिया वाले कहे हम काहे में कम है। बस मैं एक एक याद करने का तरीका बता रही हूँ कि पाकिस्तान ने पहले ये बुराइयाँ शुरू की और इससे क्या हुआ कि article छः जो बताता है कि पहले आएगा पाकिस्तान के परिप्रेक्ष्य में आएगा कि हाँ चलो पाकिस्तान से भारत आ रहे थे, साथ आएगा कि बाद में हमने भी शुरू किया और साथ हमारे यहाँ से भी पाकिस्तान जाने लगे। ठीक है, इतना याद रखना है आपको। आई होप कि आपको याद हो गए होंगे। तो पाँच से यानी कि एक से ग्यारह तक article बिल्कुल मुँह जबानी रट जाने चाहिए। और इसके बाद हम आगे बात करेंगे अपना फंडामेंटल राइट और उसके बाद यानी कि जो हैं भाग 22 तक, मैंने फिर बताया कि पूरे भाग 22 नहीं पढ़ने हैं, पूरे तीन सौ पंचानवे या चार सौ सत्तर article नहीं पढ़ने हैं, कुछ ही important article है जो कि मैं यहाँ पे आपको पढ़ा रही हूँ, ठीक है, और उतने ही हमारे काम के हैं, उससे ज़्यादा हमें कोई मतलब का नहीं है। मतलब मतलब ठीक है कि कभी कभार ना कहो, वो क्वेश्चन पूछ लिए जाते तो कोई नहीं पढ़ता, कभी नहीं बनते, उन पर आप इतना ज़्यादा टाइम नहीं देना है, लेकिन जितना हम पढ़ रहे हैं उतने से हमारा काम हो जाएगा, बस इतना है, ठीक है। तो आप में से किसी को शौक हो तो मैं सोर्स बता देती हूँ, बेशक आप 470 article पढ़ पढ़ सकते हैं। ये जो मैं अभी आपको स्लाइड में दिख रहा है, एम लक्ष्मीकांत सर की बुक है, सिक्स एडिशन है या फिफ्थ एडिशन है, जो भी हो आपके पास वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। सारे article पढ़िए मौज से, या तो आप पढ़िए बी आर एक्ट नाम की एक बुक आती है, ठीक है। तो जो एस एस सी वगैरह का कर रहे हैं वो ये माथा मच्छी माथा पच्ची मत करना आप लोग, ये वाला बेवकूफ़ी की बी आर एक्ट पढ़ो आप। लेकिन हाँ, जो UPSC स्टेट पीसीएस उनके लिए तो खैर बेहद इंपॉर्टेंट है, जितने भी article हैं सब इंपॉर्टेंट है, और बी आर एक्ट भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से समझाती है, ठीक है। article जितना हमारा संविधान में ये सारे बातें हैं ना, article संशोधन नंबर अमेंडमेंट जो भी है वो सबको समझाएगा वहाँ पे, तो आप इसे ले सकते हैं और इसे पढ़िए आप लोग, बहुत अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे बताया गया है, समझाया गया है, हर एक article को पूरा एक्सप्लेन कर करके बताया गया है कि यहाँ पे क्या है, कैसे है, क्यों हुआ, वो सब चीज़ें आपको वहाँ पे सारे डाउट्स क्लियर मिल जाएंगे। तो आप बुक भी लेना चाहें तो बेशक मैंने बता दिया कि या तो इसके पीछे लास्ट में दिए रहते, लास्ट पेजेस में। अभी जिनके पास सिक्स एडिशन होगी उनके लिए मैं पेज नंबर भी बता दूँ कितना है। यहाँ पे आपको आएगा, ये पेज नंबर बड़ा अजीब टाइप का लिखा है, ठीक है। वो जो यहाँ पे इंडेक्स है ना, लास्ट में आते हैं एक से पूरे तीन सौ पंचानवे तक, वहाँ पे अनुच्छेद दिए गए हैं। आपको लास्ट में जाना है, लास्ट में खोलेंगे तो इतना तो पढ़े लिखे हैं, आपको मिल जाएगा जहाँ पे भी है, ठीक है। तो याद कर लीजिएगा, लेकिन जो मैं पढ़ा रही हूँ उनमें से कुछ ही पढ़ेंगे और जो काम किए उतना देखेंगे, बाकी का आप लोग को मन हो तो पढ़िए, ना हो तो मैंने बता ही दिया, ठीक है। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अब यहाँ पे बात करेंगे fundamental right, fundamental duty, DPSP, राष्ट्रपति, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है।